गोड अफ्टाइन ओन, कैसे हैं आप सब? उमीद करती हूँ, बहुत अच्छे होंगे, और आज है फ्राइडे, फ्राइडे है और मेरे हस्बन का चुट्टी है, सो सुबह सुबह मेरा एक पार्सल आया, मीसो से, हस्बन घर में थे, सो उन्होंने पे कर दिया, तो मेरे पैसे बच गया है, मुझे अपना क्रेडिट काट से भी पे नहीं करना परा, अपने अकाउंट से भी पे नहीं करना परा, तो इन्होंने अपनी दो पसंद बताई मुझे, तो मैं आज बना रही हूं तो चल लिया आदा खाना तो मैंने बना लिया है और बाकी दो बनाना है जो एक तो मैं आप लोगों के साथ सेर करूँगी वो थोरा बंगाली अश्टेल सबजी है जो मेरे हस्बेन का फेवरीट है तो काफी दिनों से मैंने बनाया नहीं था तो घर में सेम था कि यह से मने को कट करके रख लिया है मैंने कट करके वह अच्छे से धोकर रख लिया है मैंने यह इसको बनाओगी सर्सों के साथ और यह करेला इसको मैंने मैं ऐसे पतले-पतले काट लिए इसको तो सिंपल ऐसे फ्राई करना है सिब नमक खल्दी के साथ इसमें कुछ है में दिखाने को और यह रहा मिकसी बोल और यहां मैंने सरसो को भीगा के रखा हुआ है इसको दातेंगे इस बोल के अंदर और इसमें डालूंगी मैं तीन हरी मिर्च और सात में डालूंगी लसुन की कुछ कलियां यह और डालूंगी थोड़ी सी काली मिर्च बहुत थोड़ा सा बस और इसको कर लूँगी पेस्ट डाल चावल और साथ में आलू पालक की सबजी बना ली है मैंने यह उसके बाद अभी यह दो बनाऊंगी तो सेम को मैं इसी करहाई में बनाने वाली हूँ तो पहले मैं इसे खाली करके धोँगी उसके पाद स्टार्ट करूँगी हाई एवरिवन मालती के चैनल पे आप सबको दिल से बहुत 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 स्वागत है तो कल बसंत पंचमी और सरस्वती पूजा है तो आप सब को मेरी योड से बसंत पंचमी और सरस्वती पूजा की हार्दिक सुब कामनाए हैं और कल सब लोग यह लोग कपरे भी पहनते हैं सारी भी पहनते हैं बहुत सारे जगों पर बोलते हैं कि यह पहली होली होती है सो हमारे भी घर में होली के तरह कल पकवान पकते हैं तो मैं भी कल देखती हूँ क्या क्या बनाऊंगी फिलाल तो आज मैं यहां अपने हजबन का फेवरेट करेला जो करेला खागा बहुत मीठा बोलते हैं उनके लिए करेला फ्राई कर देएं और वह सिंपल सा फ्राई कर देएं इसको बस ठोड़े करक रेडर कलर में फ्राई करके निकाल लूँगी तो बस प्रेड खाने में अच्छा लगता है और यहां मैं सेम फली की सब्जी बना रही हैं तो मैंने कर्इमें बटय डाल दिया है बटे डलने के बार मैं इसमें सेम फली को डालकर और थुरा हल्का एक दो मिनट तक फ्राई करूँगे तो यह बंगाल में जादा थर्षीद्स को खाया जाता है सो मैं आज वही बना रहेते हैं वहां पर बनाई जाती है और मेरे हस्बन बच्पन से खाय हुए है तो अक्सर ऐसे सब्जियों को बनाने का दिमांड करते हैं तो यहां मैं वोसी सेम फली को फ्राई करके निकाल लूँगी और उसके बाद और उसके बाद मैंने करहाई में फिर से बटर डाला और उसमें जो पेस्ट बना कर रखा था सरसो का वो डाल दिया है फिर उसे अच्छे से फ्राई कर लूँगे और उसमें हल्दी डाल दोंगे ज्यादा कुछ मसाले नहीं डलते हैं इसमें और डालना चाहे तो लोग अपनी अपनी पसंद से डाल भी सकते हैं मेरे घर मेरे ससुराल में इसी तरह से बनाई जाती थी तो मैं इसी तरह से बनाती हूँ और यहां मेरा फ्राई हो गया मसाला अब इसमें मैं फ्राई करके रखा हुआ जो सेंपल ही है उसे डाल दूँगे और बस एक दिर मिनेटी से मसाले के साथ चलाऊंगी थोड़ा कसने के बाद मैं इसमें पानी डाल दूंगी बहुत जल्दी बन जाता है जेम इतना टाइम भी नहीं लगता है यहाँ मैंने उसी बॉल में जो मसाले लगे हुए थे तो इसमें थे उसमें ठूरा पानी डाल करे और उसको ही डाल दिया है है और जितना पकने के पाद यह बहुत डॹराइड ड्राय बनताे हैं। सुखा-सुखा लिप्ता हुआ है तो उसमें अपने स्वाहत के नुचाई नमग ड़ीते हैं अब भास धी रखके पकने रख देंगे और यहां मैंने देख लिया यह सब्जी मेरी तयार हो गई है अब इसमें मैं क्या करूंगी चिरी हुई महरी मेर चौर बटे डाल दूँगी और थोरा सा कटा हुआ धनिया भी डाल दूँगी धनिया तो सारे सब्जों का टेस्ट वे बढ़ा देता है और धनिया टमाटे तो मेरा फिवरेट है मुझे हर सब्जी में धनिया टमाटे चाहिए होता है बस यहां तयार है मेरा सब्जी अभी चार बज गया और लंज करने के बाद मैं चली गई थी पार्क में धूप में हमारे पास में ही है पार्क वहाँ चली गई थी और अभी आई हूँ तो यह है मेरा पारसल अभी इसको खोल कर देखती हूँ यह कैसा आया है किसी को पहले मोबाइल पकराती हूँ यह वह सारी है जो मिसो से आई है यह अभी मैं नहीं दिखाऊंगी इसकी मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी या तो मैं पहले ब्लाज स्टिश कर लूँगी सारी तयार कर लूँगी उसके बाद मैं इसे दिखाऊंगी है पहले ही दिखा दूँगी और बस आई तब तक के लिए बाई और मिलती हूँ कर पहले ही हूँ अबड़गी है